एक Vacuum Cleaner लेना है, ड्राई लेना चाहिए या फिर wet and dry? किसमें सक्शन कैपेसिटी सबसे ज़्यादा अच्छी होगी और मोटर की पावर किसमें सबसे ज़्यादा अच्छी होगी, पावर कॉर्ड की लेंथ किसकी सबसे ज़्यादा होगी और ओवरऑल फीचर्स और अटैचमेंट सबसे ज़्यादा मुझे किसमें मिलेंगे, ये कैसे पता चलेगा? फिलहाल तो आप इस Video को देखेंगे तो आपको किसी और Video की देखने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, ना ब्रांड वेबसाइट की, ना अमेजॉन और फ्लिपकार्ट की, and I guarantee you that. Hello दोस्तों, welcome to my channel VMone। मेरा नाम है विनीत और आज मैं आपको बताऊंगा और दिखाऊंगा best vacuum cleaners that you can buy in India in 2021। दोस्तों, इस Video के अंदर आगे आप जो भी प्रोडक्ट्स देखेंगे वो फ्री रिव्यू यूनिट्स नहीं है, उन्हें हमने खरीदा है और 45 डेज तक टेस्टिंग की है। उसी के बेसिस पे आपको हम प्रोज एंड कॉन्स एक्चुअल बता पाएंगे, क्योंकि हम किसी ब्रांड का स्पॉन्सर्ड कंटेंट इस चैनल पे नहीं चलाते और ना ही हम किसी ब्रांड की ऐड करने में बिलीव करते हैं। अगर आप हमें सपोर्ट करना चाहते हैं तो प्लीज़ लाइक करें इस Video को अगर आपको पसंद आए तो, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को, और अगर आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए किसी भी लिंक से कुछ भी परचेज करेंगे तो बिना आपके प्राइस को इतना सा भी चेंज करे हुए हमारे चैनल की बहुत ज़्यादा हेल्प होगी और इसी से हम इस चैनल को रन करते हैं। और हाँ दोस्तों, हम आगे बढ़ें उससे पहले आपको Vacuum Cleaners के बारे में कुछ बेसिक और बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैं बताना चाहता हूं जो आपके लिए जानने बहुत ज़रूरी हैं। पहले उन्हें बहुत ध्यान से सुनें और बिना स्किप करे फिर ये Video को देखें, आपको सब कुछ आराम से समझ में आएगा। पहले बात करते हैं टाइप ऑफ Vacuum Cleaners के बारे में। सबसे ज़्यादा पॉपुलर हैं Canister Vacuum Cleaners। ये अलग-अलग तरीके के आते हैं और इसके अंदर आपको बहुत सारी अटैचमेंट्स मिलती हैं जिससे आप अलग-अलग टाइप के सरफेसेस को क्लीन इजीली कर पाएंगे। फिर आते हैं hand held stick vacuum cleaners। इनके अंदर बैटरी लगी होती है और इनका मैक्सिमम बैकअप टाइम 30 से 45 मिनट्स के आसपास होता है और इनके अंदर आपको अटैचमेंट्स कम मिलती हैं जिससे आप कुछ ही सरफेसेस को क्लीन कर पाएंगे। And last but not the least, एक होते हैं रोबोटिक Vacuum Cleaners जिन्हें प्रोग्राम कर देने पे वो खुद ही सारे सरफेस को क्लीन करेंगे, लेकिन उनमें बहुत सारी लिमिटेशंस होती हैं क्योंकि वो हर सरफेस पे काम नहीं करते और उनके साथ कुछ खास अटैचमेंट्स भी नहीं आती। दोस्तों, इस Video के अंदर हम सिर्फ Canister Vacuum Cleaners के बारे में बात करेंगे जो कि सबसे ज्यादा पॉपुलर भी हैं और उनसे आप हर तरीके के सरफेसेस को क्लीन कर पाएंगे। और हाँ, ये दो टाइप्स में आते हैं, dry and wet and dry. इन दोनों के बारे में मैं आपको इस Video के अंदर आगे बताऊंगा। और हाँ दोस्तों, इनके अंदर आपको तीन टाइप के डस्ट बैग की ऑप्शंस मिलेंगी, replaceable dust bag, washable dust bag and without dust bag. मैं आपको इनके बारे में आगे बताऊंगा।
Canister Vacuum Cleaners के अंदर जनरली आपको एक हेपा फिल्टर देखने को मिलेगा, जो कि बहुत ही अच्छी चीज है फॉर द ब्रांड्स, क्योंकि ब्रांड उसे यूज करते हैं as a tool to sell you their product. Generally होता यह है कि Vacuum Cleaner के एग्जॉस्ट वेंट पे उस हेपा फिल्टर को लगाया जाता है ताकि Vacuum Cleaner से बाहर निकलने वाली हवा फिल्टर होके निकले और उससे आपको गंदगी का एहसास बिल्कुल भी ना हो। लेकिन हेपा फिल्टर की लाइफ होती है काफी कम और रिप्लेसेबल फिल्टर बहुत मुश्किल से मिलते हैं, तो इसे एक मार्केटिंग गिमिक ही समझिए। और अगर आपको एक नॉर्मल फिल्टर भी मिलता है किसी भी Vacuum Cleaner में, दैट इज गुड। कोई भी Vacuum Cleaner, let's say 2000 watt का Vacuum Cleaner हमेशा अपनी पीक पावर पे काम नहीं करेगा, वो 500 वॉट पे भी काम करेगा, 1500 पे भी और 2000 पे भी। ये डिपेंड करता है वेरिएबल स्पीड ऑप्शन से। अगर आपको अपने Vacuum Cleaner के अंदर वेरिएबल स्पीड ऑप्शन मिलेगी तो वो वेरिएबल पावर ऑप्शन के साथ भी ऑटोमेटिकली आएगा। किसी भी Vacuum Cleaner की सक्शन कैपेसिटी को मेजर करा जाता है किलो पैस्कल यानी केपीए के अंदर। ये होती है 1000 यूनिट्स ऑफ प्रेशर, यानी 1 KPA is equal to 1000 units of pressure. जितना ज्यादा केपीए का आपका Vacuum Cleaner होगा उतनी ही ज्यादा उसकी अच्छी सक्शन कैपेसिटी भी होगी। जो नॉइज लेवल्स आप Vacuum Cleaners के देखते हैं वो एक कंट्रोल्ड रूम के अंदर लिए जाते हैं, नॉर्मल रूम के अंदर नहीं। जो फिगर्स आप देख रहे हैं उसे 15 से 20 डेसिबल्स बढ़ा दें, वो होगी असली नॉइज लेवल्स आपके Vacuum Cleaner की। दोस्तों, इस Video को बनाने में हमें 45 डेज से ऊपर लग चुके हैं और आप सोचेंगे कि 15 मिनट Video को 45 डेज लगते हैं क्या बनने में। एक्चुअली हम बहुत सारे Vacuum Cleaners को चेक और टेस्ट कर रहे थे, जो आप इस Video में आगे देखेंगे। और हाँ दोस्तों, ड्राई और wet and dry दोनों कैटेगरी के Vacuum Cleaners को आप as a car vacuum cleaner भी यूज कर सकते हैं। So do not spend your extra money on car vacuum cleaners. दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको ड्राई Vacuum Cleaners के बारे में बताऊंगा और उसमें आपको मैं 3 प्रोडक्ट्स बताऊंगा और उसमें नंबर 3 पे मेरी लिस्ट में आता है Inalsa clean max vacuum cleaner. इसके अंदर आपको 3 लीटर की कैपेसिटी मिलती है और ये 1900 वॉट की मोटर के साथ आता है, जो कि देती है 23 केपीए की सक्शन कैपेसिटी। इनाल्सा इसे कहता है bagless cyclonic vacuum cleaner and I must say it's a very beautiful design. और इसके अंदर आपको मिलती हैं host of attachments for different type of cleaning. Inalsa के इस क्लीन मैक्स के अंदर आपको हेपा फिल्टर भी देखने को मिलेगा और सबसे अच्छी बात इसकी ये है कि इसके अंदर आपको वेरिएबल स्पीड देखने को मिलेगी with swivel wheels. Variable speed कितनी इंपॉर्टेंट है ये आपको आगे Video में पता चलेगा। इस Vacuum Cleaner के अंदर आपको 2 इन 1 क्रिविस नोजल मिलेगी, राउंड ब्रश मिलेगा और साथ में tube clip, metal telescopic tube और floor cum carpet brush. Inalsa clean max के डिक्लेयर्ड नॉइज लेवल्स हैं 85 डेसिबल्स, लेकिन एक्चुअल रूम में नॉइज लेवल्स आएंगे 98 डेसिबल्स। इनाल्सा का ये Vacuum Cleaner 7 केजीज वे करता है और इसके अंदर आपको 5 मीटर की पावर कॉर्ड लेंथ मिलती है। इनाल्सा आपको देता है 2 इयर्स की कॉम्प्रहेंसिव वारंटी इस Vacuum Cleaner पे और आप इसे आज की रेट में खरीद पाएंगे 6300 रुपीज का। Now let's talk about pros and cons.
ये एक अच्छा Vacuum Cleaner है, इसमें आपको वेरिएबल पावर सेटिंग्स भी देखने को मिलेंगी और हेपा फिल्टर भी मिलेगा। Then what is the problem? The problem is कि वेरिएबल पावर सेटिंग्स होने के बावजूद भी इसकी सक्शन कैपेसिटी बहुत ज्यादा नहीं है और इसके अंदर आपको ब्लोअर नहीं मिलता। It is just a vacuum cleaner जो सिर्फ सक्शन के काम आ सकता है, ब्लोइंग के नहीं। अगर आपके लिए ओके है तो लिंक्स मैंने दिए हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप इस प्रोडक्ट को जरूर चेक करिए। Best vacuum cleaner in India की मेरी लिस्ट में नंबर 2 पे आता है फिलिप्स का पावर प्रो। इस Vacuum Cleaner के अंदर आपको 1.5 लीटर की कैपेसिटी, 1900 वाट की मोटर और 33 केपीए की सक्शन कैपेसिटी मिलेगी। फिलिप्स पावर प्रो के अंदर यूज हुई है पावर साइक्लोन 5 टेक्नोलॉजी। इसमें आपको EPA 10 allergy filter भी मिलता है, which is a good thing, और ये लाइट वेट और लार्ज व्हील्स के साथ आता है। इसका एडवांस डस्ट कंटेनर डिजाइन दिखने में अच्छा लगता है और इजीली रिमूव भी करा जा सकता है। एंड not to forget, इसके अंदर आपको एक्टिव लॉक कोपलिंग्स मिलेंगी। अटैचमेंट्स की बात करें तो मेन यूनिट के अलावा इसके अंदर आपको होज पाइप, क्रेविस टूल और एक इंटीग्रेटेड ब्रश देखने को मिलता है। इसके डिक्लेयर्ड नॉइज लेवल्स हैं 82 डेसिबल्स, लेकिन जब हमने चेक करे तो ये आए 95 डेसिबल्स के आसपास। चलिए अब देखते हैं कि इसकी हाई सक्शन पावर काम कैसे करती है। सिर्फ 4.5 केजी वे करता है फिलिप्स का पावर प्रो और इसके अंदर आपको 6 मीटर की पावर कॉर्ड लेंथ मिलती है। फिलिप्स आपको इस पे देता है 2 इयर्स की कॉम्प्रहेंसिव वारंटी और आप इसे आज की रेट में खरीद पाएंगे 7300 रुपीस का। Now let's talk about pros and cons. ये एक बहुत ही शानदार Vacuum Cleaner है, इसके अंदर आपको बहुत अच्छी सक्शन कैपेसिटी मिलेगी, actually more than what you need. ये एक लाइट वेट, uh, Vacuum Cleaner है और इसे आप इजीली कैरी करके कहीं भी घर में घूम सकते हैं। लेकिन देर आर फ्यू कॉन्स। इसकी बहुत अच्छी सक्शन कैपेसिटी के साथ मैच करती हुई आपको स्पीड कंट्रोल या फिर पावर कंट्रोल नहीं मिलता, यानी ये सिर्फ एक ही सक्शन कैपेसिटी मैक्सिमम पे काम करेगा। That is a bad thing according to me. और इसके अंदर आपको अटैचमेंट्स भी कम मिलती हैं, यानी आप इससे बहुत ज़्यादा या फिर हर टाइप के सरफेस को क्लीन नहीं कर पाएंगे। If this is not a problem for you और आपने जो अटैचमेंट्स देखी वो आपके घर के यूसेज के हिसाब से बिल्कुल सही हैं, तो लिंक मैंने दिए हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। This is one of the best sellers और आप इसे जरूर चेक करिए। Best vacuum cleaners in India की मेरी लिस्ट में ड्राई कैटेगरी में नंबर 1 पे टॉप करता है अगारो का ट्विस्टर। इसके अंदर आपको 6 लीटर की कैपेसिटी मिलती है और 2200 वाट की मोटर मिलती है जो कि 25 केपीए की सक्शन कैपेसिटी के साथ आती है। हाई सक्शन पावर वाले इस Vacuum Cleaner के अंदर आपको Vacuum Cleaner और ब्लोअर दोनों देखने को मिलेंगे।
इसके अंदर आपको रीयूजेबल डस्ट बैग देखने को मिलेगा और उसके फुल होने पे एक इंडिकेटर भी मिलेगा। अगारो ट्विस्टर आता है एक हेपा फिल्टर के साथ और इसके अंदर आपको 360 डिग्री स्वेवल व्हील्स भी देखने को मिलेंगे। और मुझे जो इस Vacuum Cleaner की सबसे अच्छी बात लगी वो है इसकी वेरिएबल पावर सेटिंग्स। एक जॉग डायल से आप पावर और सक्शन कैपेसिटी को कंट्रोल कर सकते हैं क्योंकि अलग-अलग सरफेस की अलग-अलग सक्शन कैपेसिटी नीड्स होती हैं। और अगर अटैचमेंट्स देखें तो इसके अंदर आपको main unit, hose pipe, telescopic metal tube, floor brush, multipurpose brush और क्रेविस नोजल भी देखने को मिलेगी। चलिए अब इसके नॉइज लेवल्स का टेस्ट करते हैं। अगारो के हिसाब से ये Vacuum Cleaner 80 डेसिबल्स की नॉइज प्रोड्यूस करता है, लेकिन हमारी टेस्टिंग के दौरान हमने नोट करे 90 डेसिबल्स। चलिए अब देखते हैं कि इसकी हाई सक्शन पावर काम कैसे करती है। 10.6 केजीज वे करता है अगारो का ट्विस्टर और इसके अंदर आपको 5 मीटर की पावर कॉर्ड लेंथ मिलती है। अगारो आपको देता है 1 ईयर की कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी और आप इसे खरीद पाएंगे इस समय 8000 रुपीज का। Now let's talk about pros and cons. ये एक बहुत ही शानदार Vacuum Cleaner है। इसके अंदर आपको हेपा फिल्टर मिलता है, वेरिएबल पावर सेटिंग्स मिलती हैं, इसकी नॉइज लेवल्स कम हैं despite such a good suction capacity. Suction capacity भी इसकी काफ़ी अच्छी है, but there is only one con that I could find. इसका जो जॉग डायल है वो फ्री टर्निंग डायल है विद नो रेजिस्टेंस। जैसे हमें माइक्रोवेव्स के अंदर आदत है थोड़े से फीडबैक वाले जॉग डायल की, वो इसके अंदर हमें देखने को नहीं मिलता। That is what I meant, but this is not a big con. एक चीज और है जो मुझे लगी कि अगारो इस पे सिर्फ 1 ईयर की वारंटी दे रहा है, जबकि कंपटीशन 2 इयर्स की वारंटी देता है। But if these are not cons for you तो लिंक मैंने दिए हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। This is a fantastic vacuum cleaner. अगर मुझे लेना होता तो शायद मैं यही लेता। अब हम wet and dry vacuum cleaners की बात करेंगे और best vacuum cleaners in India के मेरी लिस्ट में नंबर 3 पे आता है कार्चर का डब्ल्यू डी थ्री मॉडल। इसके अंदर आपको 17 लीटर्स की कैपेसिटी, 1000 what की मोटर और 20 के पी ए की सक्शन कैपेसिटी मिलती है। ये एक बहुत ही शानदार और सुंदर दिखने वाला Vacuum Cleaner विद ब्लोअर है। इसके अंदर आपको एक प्लास्टिक बॉडी मिलेगी और ये बहुत ही अच्छे मटेरियल से बना है। इसके अंदर आपको पेपर डस्ट बैग देखने को मिलेगा और इसके अंदर एक स्पेसिफिक कार्ट्रिज फिल्टर भी है। पेपर डस्ट बैग की कॉस्ट अप्रॉक्सीमेटली 135 रुपीज पर पेपर बैग है और कार्ट्रिज फिल्टर अप्रॉक्सीमेटली 400 से 500 रुपीज का कॉस्ट करेगा जब ये खराब हो जाएगा तो। इसके अंदर आपको न्यूली डेवलप्ड फ्लोर नोजल भी मिलेगी और सक्शन होज भी मिलेगा जो कि रिमूवेबल हैंडल के साथ आता है। इस Vacuum Cleaner के अंदर आपको स्विवल व्हील्स भी मिलेंगे। अटैचमेंट्स की बात करें तो इसमें मेन यूनिट के अलावा आपको होज पाइप मिलेगी, एक्सटेंशन रॉड्स मिलेंगी और वो दो मिलेंगी। एक फ्लोर नोजल मिलेगा जिसके बारे में मैंने आपको अभी बताया और एक क्रेविस नोजल मिलेगी। कार्चर क्लेम करता है 73 डेसिबल्स के नॉइज लेवल्स, लेकिन हमारी टेस्टिंग के दौरान ये आए 105 डेसिबल्स। चलिए अब इस Vacuum Cleaner की सक्शन कैपेसिटी का एक सैंपल देखते हैं।
Karcher का ये Vacuum Cleaner 6 केजीज वे करता है और इसके अंदर आपको 4 मीटर की पावर कॉर्ड लेंथ मिलती है। कंपनी आपको इस पे देती है 1 ईयर की कॉम्प्रहेंसिव और 5 इयर्स की वारंटी ऑन दी मोटर। आप इसे खरीद पाएंगे इस समय 7000 रुपीस का। Now let's talk about pros and cons. ये एक बहुत ही शानदार Vacuum Cleaner है जिसके अंदर आपको बहुत अच्छी सक्शन कैपेसिटी मिलेगी। इसकी वारंटी बहुत ही अच्छी है एंड आई मस्ट अप्रिशिएट कि किसी भी और ब्रांड के अंदर इतनी अच्छी Vacuum Cleaner पे वारंटी नहीं देखने को मिलती। इसके अंदर आपको बहुत सारी अटैचमेंट्स एक्स्ट्रा भी मिल सकती हैं अगर आप उसे खरीदना चाहें तो। बट यही इसका एक कॉन भी है कि इसके साथ आपको बहुत सारी अटैचमेंट्स नहीं मिलती। सक्शन कैपेसिटी बहुत ज़्यादा अच्छी है लेकिन उसका कंट्रोल आपको इस Vacuum Cleaner के अंदर नहीं दिया गया है। अगर आपके लिए ये कॉन्स नहीं है तो लिंक मैंने दिया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। This is genuinely a very good vacuum cleaner. Wet and dry दोनों फंक्शंस इससे बहुत अच्छी तरह करे जा सकते हैं। आप इसे जरूर कंसिडर करिए। Best Vacuum Cleaner की मेरी लिस्ट में नंबर 2 पे आता है अगारो का एस Vacuum Cleaner. इसके अंदर आपको 21 लीटर की कैपेसिटी, 1600 वॉट की मोटर और 21.5 केपीए की सक्शन पावर मिलेगी। Actually it is high suction and high power vacuum cleaner जो कि एक बहुत पावरफुल ब्लोअर के साथ भी आता है। इसके अंदर आपको स्टेनलेस स्टील की बॉडी मिलेगी और रीयूजेबल डस्ट बैग भी मिलेगा। इसके ब्लोअर पे एक एयर फिल्टर लगा हुआ है जो बाहर निकलने वाली हवा को फिल्टर करके छोड़ता है। एंड नॉट टू फॉरगेट कि इसके अंदर आपको स्विवल व्हील्स भी मिलते हैं। अटैचमेंट्स में नजर डालें तो इसमें आपको मेन यूनिट के अलावा एक होज पाइप मिलेगा, एक टेलीस्कोपिक मेटल ट्यूब मिलेगी जो कि एल्यूमिनियम से बनी है, फ्लोर ब्रश मिलेगा और क्रेविस नोजल मिलेगी। एक्चुअली दो फ्लोर ब्रश मिलेंगे। अगारो क्लेम करता है 80 डेसिबल्स के नॉइज लेवल्स, लेकिन हमारी टेस्टिंग के दौरान ये आए 97 डेसिबल्स। चलिए अब इस Vacuum Cleaner की सक्शन कैपेसिटी का एक सैंपल देखते हैं। अगारो एस वे करता है 7 केजीज और इसके अंदर आपको 5 मीटर की पावर कॉर्ड लेंथ मिलती है। अगारो आपको देता है 1 ईयर की कॉम्प्रहेंसिव वारंटी और आप इसे इस समय खरीद पाएंगे 5200 रुपीज का। Now let's talk about pros and cons. This is truly value for money vacuum cleaner जिसके अंदर आपको बहुत ही शानदार सक्शन कैपेसिटी मिलती है, चाहे आप कोई भी एक्सटेंशन लगा लें। एक और चीज कि इसकी वेट क्लीनिंग बहुत ही शानदार है, it cleans very precisely. But what are the cons? एक ही कॉन जो मुझे लगा वो ये है कि इसकी सक्शन कैपेसिटी को कंट्रोल करने के लिए there is no power level. I know This is too much to ask from a wet and dry vacuum cleaner, लेकिन अगर ये कंट्रोल दिया जा सकता होता तो वो बहुत ज़्यादा अच्छा रहता। Otherwise this is a fantastic vacuum cleaner, आप इसे ज़रूर कंसिडर करें for wet and dry both purposes. Best vacuum cleaner in India के मेरी लिस्ट में नंबर वन पे टॉप करता है अमेरिकन माइक्रोनिक का 21 लीटर का Vacuum Cleaner, जिसके अंदर आपको 1600 वॉट की मोटर मिलती है और 28 केपीए की suction power. In a true sense it is a high suction and high power vacuum cleaner जो एक ब्लोअर के साथ आता है। इसमें आपको स्टेनलेस स्टील की बॉडी मिलती है और रीयूजेबल डस्ट बैग मिलता है हेपा फिल्टर के साथ। एंड not to forget कि इसके अंदर आपको स्विवल व्हील्स भी मिलते हैं। अटैचमेंट्स की बात करें तो इसके अंदर आपको main unit, flexible hose pipe, दो extension pipes, floor cum carpet brush, wet brush, upholstery nozzle और क्रेविस नोजल देखने को मिलेगी। कंपनी के क्लेम के हिसाब से 84 डेसिबल्स नॉइज लेवल होने चाहिए इस Vacuum Cleaner के, लेकिन हमारी टेस्टिंग के दौरान इसके नॉइज लेवल्स आए थे 105 डेसिबल्स। अमेरिकन माइक्रोनिक का ये Vacuum Cleaner 9 केजीज वे करता है और इसके अंदर आपको 5 मीटर की पावर कॉर्ड लेंथ मिलती है। ब्रांड आपको इस पे देता है वन ईयर की कॉम्प्रहेंसिव वारंटी और आप इसे इस समय खरीद पाएंगे सेवन थाउजेंड नाइन हंड्रेड रुपीज का। Let's talk about pros and cons. अच्छा Vacuum Cleaner, अच्छी सक्शन कैपेसिटी, बहुत सारी अटैचमेंट्स और wet and dry दोनों टाइप की क्लीनिंग बहुत ही बढ़िया तरीके से। इसके अंदर आपको हेपा फिल्टर भी मिलता है। Then what are the cons? Noise levels वो थोड़े से ज़्यादा हैं और ये मेरे हिसाब से थोड़ा सा ओवर प्राइस्ड है। अगर आप सिमिलर फीचर्स देखें तो आपको अगारो के एस में भी मिलेंगे और वो कॉस्ट करता है फाइव थाउजेंड टू हंड्रेड रुपीज़। या फिर आप कार्चर भी कंसिडर कर सकते हैं, वो भी एक शानदार Vacuum Cleaner है। ऑल सेड एंड डन, ये फीचर्स अच्छे हैं और अगर आपको अमेरिकन माइक्रोनिक ब्रांड के अंदर इंटरेस्ट है तो लिंक्स मैंने दिए हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप इन तीनों Vacuum Cleaners को जरूर चेक करें। ये जो प्रोडक्ट्स आपने अभी इस Video के अंदर देखे वो आप तक ऐसा Video हम पहुंचा पाएं इसके लिए हमने खरीदे और टेस्ट करे। ऐसा हम करते रहें इसके लिए हमें पैसों की ज़रूरत है और उसके लिए हमने अपने चैनल की मेंबरशिप को ऑन किया है। अगर आप हमें सपोर्ट करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब बटन के साथ दिए गए ज्वाइन बटन को क्लिक करें और VMone बेस्ट फ्रेंड बने। उसे करने से आप इन्हीं प्रोडक्ट्स को हमसे खरीद भी पाएंगे डिस्काउंट पे। दोस्तों कैसा लगा आपको ये Video बताइएगा ज़रूर मुझे कमेंट सेक्शन में, और प्लीज़ ये ज़रूर बताइएगा कि आप इन छह Vacuum Cleaners जिनके बारे में मैंने आपको बताया उनमें से कौन सा Vacuum Cleaner लेने में ज़्यादा इंटरेस्टेड हैं। और अगर आप इनमें से किसी का भी फुल रिव्यू देखना चाहते हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, मैं उसका फुल रिव्यू ज़रूर शूट करके आपको जल्दी से जल्दी दिखाने की कोशिश करूंगा। और क्या आपने मेरा कूलर का Video अभी तक देखा है या फिर इन्वर्टर का Video? अगर अभी तक नहीं देखा तो यहाँ पे और यहाँ पे उसके कार्ड्स आएंगे, आप उन्हें क्लिक करके ज़रूर देखिएगा। और मैं मिलता हूँ आपको अपने नेक्स्ट Video में बहुत ही जल्दी। Thank you very much.